नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं ANGEL TECH ANALYSIS. तो बात करेंगे आज निफ्टी के बारे में और Nifty 50 में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उन सब के बारे में। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Nifty 50 की Analysis पूरी करके बताऊंगा, इस इंडेक्स में कौन से सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल जो है मंडे के लिए काम करने वाले हैं और Nifty 50 में जो पचास स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उन सब की Analysis मैं आपको विद लॉजिक यहाँ पर करके दिखाऊंगा। सो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। उससे पहले जो भी यहाँ पर जो भी मेरे दोस्त सज्जन यहाँ पर नए हैं और पहली बार चैनल को देख रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं, Nifty 50 इंडेक्स के Analysis पहले करते हैं। तो जैसा ये देखिए यहाँ पर हमने, पहले मैं इसको डिलीट कर दूँ, देखिए यहाँ पर हमने ये देखिए एक मैंने आपको यहाँ पर तेरह हज़ार एक सौ चालीस एक सौ पचास का ये जो हर्डल था, ये फाइनली देखिए ये जो थर्सडे के सेशन में जो एक्सपायरी डे का जो सेशन था वहां पर इसने जो है नीचे की तरफ की मूवमेंट की थी। सो यहाँ पर एक इस टाइप का मतलब it seems that it's fake breakout, तो यहाँ पर लगा कि जैसे ही फेक ब्रेकआउट है उसके बाद नीचे आ सकता है। बट यहाँ पर जब तक हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर थे, ये नीचे से जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है, तो जब तक हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर थे, मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, जब तक हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर थे तब तक हम यहाँ पर जो है बुलिश ही थे। इस ट्रेंड लाइन के नीचे अगर हम आते फिर हम बेरिश होते। फाइनली यहाँ पर देखिए निफ्टी ने जो है यहाँ पर फाइनली अब देखिए इसका हाई निकाला, जो इसका हाई लगा हुआ था तेरह हज़ार दो सौ बीस का, तो फाइनली इसका हाई निकाल के अब जो है इसने जो नया हाई जो लगाया है वो तेरह हज़ार दो सौ अस्सी का लगा दिया है। तो अभी यहाँ पर जो भी यहाँ पर अभी बुलिश हैं वो बुलिश बने रहे हैं, जो भी ट्रेडर्स अभी बुलिश साइड में हैं बुलिश बने रहे हैं। जब तक ये ट्रेंड लाइन जो मैंने यहाँ पर नीचे ड्रॉ की हुई है, जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होती है तब तक आप यहाँ पर अपनी पोजीशन, अगर आपने पोजीशन बनाई हुई है तो अपनी पोजीशन आप यहाँ पर कंटिन्यू होल्ड कर सकते हैं पिछले डे का स्टॉप लॉस लगाकर। बात करेंगे यहाँ पर जो है पंद्रह मिनट के चार्ट में, तो पंद्रह मिनट के चार्ट में यहाँ पर किस तरह से मूव हुई थी। अब यहाँ पर देखिए, जैसा कि मैंने आपको बैंक निफ्टी की वीडियो में बताया था, पहले मैं ट्रेंड लाइन डिलीट कर देता हूँ, उसका समझाता हूँ मैं आपको। जैसा मैं आपको बैंक निफ्टी की वीडियो में बताया था कि जो मार्केट की जो सवेरे ओपनिंग हुई थी वो पहले कंटिन्यू एक तरफा थी, उसके बाद जो यहाँ पर डाउनफॉल आया वो भी कंटिन्यू एक तरफा था, उसके बाद जो फिर दोबारा जो एक मार्केट में एक बूम आया वो भी कंटिन्यू एक तरफा ही था। अब यहाँ पर देखने वाली चीजें यहाँ पर ये है कि हमको पहला ट्रेड यहाँ मिला, दूसरा ट्रेड यहाँ और तीसरा ट्रेड यहाँ। यहाँ पर अगर हम तीन ट्रेड में हमने यहाँ पर अच्छे पैसे अगर हम बना लेते, अगर हम बैंक निफ्टी के स्टॉक्स में हम यहाँ पर ट्रेड करते। फिलहाल जो है हमने बैंक निफ्टी में ट्रेड किया और निफ्टी में जो है हम थोड़ा कम फोकस करते हैं, because Nifty में थोड़ी लिक्विडिटी कम होती है और जो है मतलब प्राइस की मूव उस हिसाब से नहीं होती जो हमको बैंक निफ्टी में जो हमको स्पाइक मूव या सडन मूव मिल जाती है। तो अब देखिए यहाँ पर मैं आप लोग को यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाने जा रहा हूँ। ये देखिए ये ट्रेंड लाइन है। अब ये ट्रेंड लाइन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जब तक हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर बने हुए हैं, ध्यान रखिएगा, जब तक हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर बने हुए हैं तब तक हम बुलिश हैं। जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होगा और ये जो मैंने सपोर्ट ड्रॉ किया हुआ है तेरह हज़ार एक सौ चालीस के आसपास का, तो ये जब ब्रेक होगा उसके बाद हम यहाँ पर कहीं अगर बेरिश साइड जाना होगा फिर देखेंगे, अदरवाइज हम जो है यहाँ पर बुलिश साइड ही देखने वाले हैं। अब यहाँ पर देखिए कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, हमने किस तरह से ट्रेडिंग करनी है। अब यहाँ पर मैं आपको एक लेवल और ड्रॉ करके दिखाता हूँ। ये जो प्रीवियस डे का जो ओपनिंग थी। अब यहाँ पर कहीं मार्केट आपको मान लीजिए गैप डाउन कहीं ओपनिंग होती है, यहाँ कहीं मिलती है, तो यहाँ पर आप जो है बाइंग का ट्रेड बना सकते हैं। अदरवाइज आपको अगर इस ट्रेंड लाइन के आसपास मिलती है, इसको मैं पहले डिलीट करूँ, ये ट्रेंड लाइन के आसपास मिलती है तो आप यहाँ पर ईजिली जो है पैसा बना सकते हैं, बाइंग ट्रेड यहाँ पर देख सकते हैं। दूसरा मैं आपको अभी ट्रेंड लाइन ड्रॉ डिलीट करके दूसरा मैं आपको एक और सिनेरियो यहाँ पर बताऊंगा। इसके आसपास ये देखिए, अब यहाँ पर भी अगर तेरह हज़ार एक सौ पचास के आसपास भी अगर मार्केट आपको मिलती है तो यहाँ पर आप बाइंग के लिए देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कल अगर फ्लैट ओपनिंग होती है, फ्लैट ओपनिंग होने के बाद हमारे लिए जो सपोर्ट इंपॉर्टेंट रहेगा वो सपोर्ट हमारा ये है तेईस हजार सॉरी तेरह हज़ार दो सौ पचास का। तो तेरह हज़ार दो सौ पचास पर आने के बाद जो है आप यहाँ से बाइंग का ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद एक चीज़ और आप ध्यान रखिएगा, गैप अप ओपनिंग अगर यहाँ पर हो जाती है तो गैप अप ओपनिंग के बाद आपको वहाँ पर प्राइस एक्शन का वेट करना है। प्राइस एक्शन के बाद ही आप वहां जो बाइंग साइड जाइए। अभी यहाँ पर सेल साइड नहीं देखना है। अगर आप सेल साइड के लिए देख रहे हैं तो छोटे मोटे ट्रेड इस तरह से बना सकते हैं। ये देखिए जैसे ये ट्रेंड लाइन है, मैं आपको पांच मिनट के चार्ट में लेके चलता हूँ, फिर आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अब ये देखिए जैसे ये हमने ट्रेंड लाइन ये ड्रॉ कर दी, ठीक है। अब ये ट्रेंड लाइन मान लीजिए ब्रेकआउट होता है तो ब्रेकआउट होने के बाद मान लीजिए यहाँ पर कहीं ब्रेकआउट होता है तो हम कम से कम यहाँ तक का ये देखिए हम कम से कम तीस से चालीस पॉइंट के लिए हम यहाँ पर जो है सेल साइड के लिए जा सकते हैं। एक चीज का और ध्यान रखिएगा, अगर आप यहाँ पर Nifty 50 में सेल साइड के ट्रेड बना रहे हैं ऑप्शन में तो आपको जो है वो ट्रेड ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं करना है। आपको बीस से पच्चीस पॉइंट अगर प्रॉफिट मिले, पंद्रह से बीस पॉइंट मिले तो आपको वहां पर छोटे छोटे प्रॉफिट जो है बुक कर लेने हैं। हाँ, अगर आप बाइंग साइड के लिए जा रहे हैं, बाइंग साइड के लिए देख रहे हैं तो आप वहां पर जो है होल्ड कर सकते हैं। आप continue higher high higher low को वहां पर जो है स्टॉप लॉस अपना ट्रेल करते हुए कंटिन्यू उसको होल्ड कर सकते हैं। तो बात करेंगे बैंक निफ्टी में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में। तो ये देखिए अडानी पोर्ट, अडानी पोर्ट ये देखिए मैंने यहाँ पर एक ये लेवल ड्रॉ किया हुआ था तीन सौ पचहत्तर का, तो ये तीन सौ पचहत्तर इसके लिए बहुत अच्छा एक जो है हर्डल के काम कर रहा था। फाइनली इसका ब्रेकआउट हुआ और देखिए कितना अच्छा मूव यहाँ पर मिला। अब यहाँ पर चार सौ चार सौ अंठावन रुपए के ऊपर निकलेगा तो हम यहाँ पर बाइंग साइड के लिए देखेंगे, हमारा टारगेट होगा फोर सिक्सटी टू और फोर सिक्सटी सिक्स। नेक्स्ट है हमारा एशियन पेंट्स। तो एशियन पेंट्स भी यहाँ पर देखिए देखिए मैं जो है वीकेंड पे कुछ मैं चार्ट पोस्ट करता हूँ और उन चार्ट्स में जो है ये एशियन पेंट भी था। अगर आप वीकेंड के चार्ट में जाकर देखेंगे, मैं वहाँ पर आपको दस से पंद्रह चार्ट मैं आपको वहाँ पर देता हूँ कि यहाँ पर ब्रेकआउट होने वाले हैं, या फिर मैं आपको वहाँ पर लेवल भी देता हूँ कि आप इस लेवल पर जो है बाइंग कर सकते हैं ये स्टॉप लॉस रख रख, रख के, या मैंने कौन से स्टॉक में मैंने पोजीशन बनाई है, वो सारी चीज़ें देखिए मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। कोई ऐसे अपनी पर्सनल चीज़ें शेयर नहीं करता है, बट मैं यहाँ पर अपनी सारी चीज़ें शेयर कर देता हूँ। देखिए आप तो मेरी जेब से कुछ लेने वाले हैं नहीं कि आप मेरी जेब से कुछ ले लेंगे या फिर मेरे ट्रेडिंग अकाउंट में से कुछ आप निकाल लेंगे। सो ये तो एक नॉलेज है, अगर नॉलेज स्प्रेड की जाए, नॉलेज जितनी बांटी जाए उतनी बढ़ती है। सो मैं यहाँ पर जो है नॉलेज बांटने का काम करता हूँ और आप सीखिए जितना सीख सकते हैं मेरे से। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था पिछले जो है पिछले वीकेंड पर मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि ये ब्रेकआउट होने के बाद हमको एक अच्छी मूव देखने को मिलेगी। फाइनली देखिए बाईस सौ पचास के बाद हमने जो आज हाई लगाया है वो चौबीस सौ पचास के आसपास का लगा दिया है। अब यहाँ पर इंट्राडे में अगर आपको चौबीस सौ पचास के ऊपर मिलता है तो आप यहाँ पर बाइंग के लिए देख सकते हैं। यहाँ चौबीस सौ पचहत्तर और पच्चीस सौ रुपये हमारा अगला टारगेट रहेगा। नेक्स्ट है हमारा एक्सिस बैंक। तो एक्सिस बैंक के देखिए देखिए अब ये जो ऊपर से ट्रेंड लाइन आ रही है, ये ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट है एक्सिस बैंक के लिए। अब इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के बाद हम यहाँ पर बाइंग के लिए देखेंगे छह सौ बीस रुपये के ऊपर आप जो है यहाँ पर बाइंग के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा बजाज ऑटो। तो बजाज ऑटो भी मैंने आपको जो है लास्ट वीकेंड में दिया था और यहाँ पर आपको बताया था कि ये ब्रेकआउट के बाद जो है अच्छा एक मूव कर सकता है। फाइनली देखिए तीन हज़ार इकतीस सौ चालीस का लेवल इसने ब्रेक किया और इसने जो हाई लगाया वो तैंतीस सौ बहत्तर का लगाया। अब यहाँ पर हमको बाइंग के लिए देखना है तैंतीस सौ बहत्तर के ऊपर और सेलिंग के लिए हमको देखना है बत्तीस सौ सतहत्तर के नीचे। अगर ये बत्तीस सौ सतहत्तर के लिए नीचे निकलता है तो हमारा टारगेट यहाँ पर बत्तीस सौ पचास के लिए हम यहाँ पर जो है सेल के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा बजाज फाइनेंस। तो बजाज फाइनेंस अब यहाँ पर देखिए एक जो है असेंडिंग चैनल में जो है काम कर रहा है कंटिन्यू। देखिए यही नीचे का जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है और ऊपर की ट्रेंड लाइन इसको फॉलो कर रहा है कंटिन्यू। यहाँ से जब नीचे की ट्रेंड लाइन को टच कर रहा है तो बाउंस बैक करके ऊपर को जा रहा है और ऊपर की जब ट्रेंड लाइन को टच कर रहा है तो जो है डाउनफॉल करके नीचे को आ रहा है। सो यहाँ पर अब देखिए यहाँ पर एक डोजी कैंडल बनी हुई है। सो अब यहाँ पर मंडे के सेशन में हम जो है फोर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ के क्लोजिंग के ऊपर हम यहाँ बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है बजाज फिनसर्व। बजाज बजाज फिनसर्व अगर आप देखेंगे एक बहुत अच्छे लेवल पर है। मैं यहाँ पर अगर आपको इस तरह से ये ड्रॉ करके दिखाऊं तो आप ये देखिए एक फ्लैग पैटर्न यहाँ पर बना हुआ है। ये देखिए ये इसका डंडा हो गया और इसका झंडा हो गया, ठीक है। तो ये एक फ्लैग पैटर्न बना हुआ है और फाइनली जो है एक्सपायरी डे वाले दिन जो है इसका ब्रेकआउट आ गया था बजाज फिनसर्व का। बट जो है मतलब ये अपना फ्राइडे के सेशन में जो है कोई अच्छी खास मूव देखने को नहीं मिली। अब हम जो है इसको देखेंगे बानवे सौ to nine thousand two hundred ten rupees के ऊपर, बानवे सौ दस रुपये के ऊपर निकलता है तो आप यहाँ पर इंट्राडे में ट्रेड जरूर बनाइए। आप यहाँ से जो है बहुत अच्छा एक टारगेट यहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर जो है हमारा पोजिशनल टारगेट जो है टेन थाउजेंड का है। सो यहाँ पर हमने पोजीशन अपनी जो है एक्सपायरी डे वाले दिन हमने यहाँ पर बना ली थी। पोजीशन अभी छोटी बनाई है, बट यहाँ पर हम जब प्राइस हमारे फेवर में जाता है तब हम इसको एवरेज करते हैं, अदरवाइज जब प्राइस डाउन जाता है तो हम एवरेज कभी भी नहीं करते हैं। अब भारत पेट्रोलियम देखिए, भारत पेट्रोलियम बी पी सी एल अभी चार सौ का लेवल इसके लिए इंपॉर्टेंट है। चार सौ के लेवल पर जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। चार सौ की क्लोजिंग के ऊपर जब ये निकलेगा तो यहाँ पर हमको देखने को मिलेगा चार सौ पंद्रह का टारगेट हम यहाँ पर देखने देखेंगे यहाँ पर। नेक्स्ट है हमारा भारती एयरटेल। तो भारती एयरटेल अब देखिए ये जो है अपने रेजिस्टेंस के आसपास जो है फ्राइडे के सेशन की जो कैंडल बनी है वो आप देख सकते हैं कि चार सौ पचानवे का जो रेजिस्टेंस था उसको इसने टच कर दिया है। अब इसको अगर आप सेफ चलना चाहते हैं तो पाँच सौ की क्लोजिंग के ऊपर आप इसको ट्रेड करना स्टार्ट करिए, अदरवाइज यहाँ से ये नीचे की तरफ आ सकता है। इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट करने के बाद फिर यहाँ पर ब्रेकआउट हो सकता है। मैं आपको चीज़ें करके दिखा देता हूँ। यहाँ से ये देखिए ये नीचे की तरफ आ सकता है और फाइनली फिर यहाँ ब्रेकआउट हो सकता है, फिर रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है, उसके बाद फिर ये ऊपर की तरफ जा सकता है। सो इस तरह का फिगर जो है मार्केट में हो सकता है, तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा ब्रिटानिया। तो अब ब्रिटानिया हम देखेंगे, ये देखिए ब्रिटानिया के लिए अब ये जो हर्डल है मैंने ये ड्रॉ कर दिया। चलिए हाँ, अब ब्रिटानिया की देखिए, अब यहाँ पर ये देखिए एक ब्रेकआउट इसने यहाँ पर दिया हुआ है और ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर जो है रीटेस्ट कर रहा है। बट अगर हम यहाँ पर सेफ आपको चलना है तो ट्रेंड लाइन ब्रेक हो लेने दीजिए। ट्रेंड लाइन ब्रेक होने के बाद हम जो है यहाँ पर बाइंग साइड के लिए देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा सिप्ला। <clears throat> तो सिप्ला देखिए यहाँ पर ये एक रेंज में काम कर रहा है। देखिए ये ऊपर का जो है रेजिस्टेंस लेवल है और नीचे का रेजिस्टेंस लेवल सात सौ दस का है। तो फाइनली यहाँ पर देखिए कभी भी कोई भी आ, कोई भी पर्टिकुलर स्टॉक है या फिर कमोडिटी है, कुछ भी है, जब भी वो सपोर्ट या रेजिस्टेंस के पास जाने के बाद वो समझ लीजिए साइडवेज होने लग जाए तो वहां से एक बहुत अच्छी मूव की जो है हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से एक अच्छी मूव हो सकती है। अब देखिए यहाँ से एक ट्रेंड लाइन नीचे की तरफ काम कर रहा है। सॉरी, ये ये ट्रेंड लाइन काम क्यों नहीं कर रहा है, मैं इसको करके देखता हूँ एक मिनट। चलिए, तो ये अब यहाँ पर देखिए सात सौ बहत्तर रुपये के ऊपर हम इसको बाइंग के लिए देखेंगे। हमारा टारगेट यहाँ पर रहेगा सात सौ अस्सी रुपये और सात सौ पचासी रुपये। नेक्स्ट है हमारा कोल इंडिया। तो कोल इंडिया ये देखिए ऊपर से जो ट्रेंड लाइन आ रही है तो ये ट्रेंड लाइन का ब्रेक आउट होने दीजिए। इसका हमारा टारगेट जो है बहुत बड़ा होने वाला है। हम यहाँ पर जो है टारगेट हम एक सौ अस्सी का टारगेट लेके चल रहे हैं, बट हम जो है अभी इसको जब तक इसके ऊपर हम क्लोज नहीं होंगे तब तक हम यहाँ पर अभी कोई ट्रेड यहाँ पर बनाने वाले नहीं है। नेक्स्ट है हमारा डिविस लैब। तो देखिए डिविस लैब मैंने आपको यहाँ पर बताया था छत्तीस सौ चालीस के आसपास ये एक रेंज में काम कर रहा था। मैं आपको पंद्रह मिनट के चार्ट में लेकर चलता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये जो छत्तीस सौ पचास के आसपास और ये नीचे की रेंज जो है यहाँ पर ये देखिए कंटिन्यू काम कर रहा था और उसके बाद मैंने बताया था कि इस ब्रेकआउट के बाद हमने पोजीशन बनानी है। तो फाइनली छत्तीस सौ पचपन के आसपास हमने यहाँ पर अपनी पोजीशन बना ली हुई है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। मैं मतलब जहां तक हमारी जो है एक्सपेक्टेशन है ये सैंतीस सौ सत्तर रुपये के ऊपर जो है ये बहुत एक अच्छी मूव देने वाला है। टारगेट हमारा यहाँ पर चार हज़ार रुपये का है। नेक्स्ट है डॉक्टर रेड्डी। तो डॉक्टर रेड्डी के लिए देखिए अब कंटिन्यू ये जो लेवल है पाँच हज़ार का, पाँच हज़ार की क्लोजिंग के ऊपर आप जो है इसमें पोजीशन बना सकते हैं। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो जो ट्रेंड लाइन ऊपर से कंटिन्यू आ रही थी, जो लोअर लो लोअर हाई बन रहे थे, फाइनली उसको लेकर हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है और यहाँ पर पाँच हज़ार के लेवल के आसपास अब ये कंटिन्यू सस्टेन कर रहा है। पाँच हज़ार के ऊपर की क्लोजिंग एक आने दीजिए, एक कैंडल को पाँच हज़ार के ऊपर क्लोज होने दीजिए, उसके बाद हम यहाँ पर एक बहुत अच्छी मूव देखने वाले हैं। नेक्स्ट है हमारा Eicher bank, sorry Eicher motor. तो आइशर मोटर के लिए आप यहाँ पर देखिए पच्चीस सौ पंद्रह का लेवल ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसका सपोर्ट लेवल है। देखिए अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो हम यहाँ पर बहुत एक तेज डाउनफॉल देखेंगे, बट जहां तक मेरी एक्सपेक्टेशन है ये लेवल ब्रेक नहीं होना चाहिए और यहाँ से जो है ऊपर की तरफ जो है अब ये सपोर्ट लेकर ऊपर की तरफ जा सकता है। आप इसको ट्रेड कर सकते हैं पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये के ऊपर, छब्बीस सौ रुपये के ऊपर आप इसको सेफ ट्रेडिंग कर सकते हैं। सेकंड हमारा देखिए अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। टेलीग्राम चैनल में मैं यहाँ पर अब कंटिन्यू अपडेट्स मैं वहाँ अपडेट्स करता रहता हूँ। वहाँ पर बैंक निफ्टी के चार्ट, वहाँ पर निफ्टी के चार्ट कंटिन्यू पोस्ट करता हूँ। वहाँ पर मैं वीकेंड पे आपको जो है देखिए पोजिशनल स्टॉक्स देता हूँ, कौन से स्टॉक में ब्रेकआउट होने वाले हैं या किस स्टॉक्स में ब्रेकआउट हो चुके हैं या किस लेवल पर आपको बाय करना है या हमने किस लेवल पर पोजिशन बनाई है, वो सारी चीज़ें मैं वहाँ पर बताता हूँ। सो अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। नेक्स्ट है गेल।
तो देखिए गेल हमने यहाँ पर दिया था, हमने यहाँ पर पचासी रुपये साठ पैसे पचासी पॉइंट छह पर यहाँ पर एंट्री बनाई थी और मैंने इसको लास्ट वीकेंड पर आपको दिया भी था। लास्ट वीकेंड पर मैंने आपको इसको ट्रेड करने के लिए दिया था और बताया भी था कि ये ब्रेकआउट के बाद, यहाँ के ब्रेकआउट के बाद आप एक बहुत अच्छी मूव देखेंगे। फाइनली इसने एक सौ बाईस हमारा पहला टारगेट यहाँ पर अचीव कर दिया है। सो हमने यहाँ पर पचास परसेंट क्वांटिटी अब बुक कर ली है। अब देखिए ग्रासिम ग्रासिम को ग्रासिम के अगर आप देखेंगे तो ये देखिए कंटिन्यू असेंडिंग चैनल में काम कर रहा था और फाइनली ये जो है ब्रेकआउट आ चुका है। ग्रासिम का चार्ट भी मैंने आपको शायद लास्ट वीकेंड में मैंने दिया था पोजीशन बनाने के लिए कि अगर ये ब्रेकआउट यहाँ से चैनल का ब्रेकआउट होता है फिर आप जो है यहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं। फाइनली यहाँ ब्रेकआउट हो चुका है। अगर अभी भी आपने पोजीशन नहीं बनाई है तो आप यहाँ पर जो है इसको रिटेस्ट होने दीजिए, इस ट्रेंड लाइन के आसपास मिलता है तो आप यहाँ पर जो है आठ सौ पचास का स्टॉप लॉस लेकर आप जो है पोजीशन बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा H D F C H D F C bank. तो अब देखिए जैसा कि बैंक निफ्टी में बैंक निफ्टी रेंज में काम कर रहा था, सेम उसी तरह H D F C bank में उसको फॉलो कर रहा है। नीचे की रेंज है तेरह सौ पचास रुपये और ऊपर की रेंज है चौदह सौ पचास रुपये। तो ये सौ रुपये की जो रेंज है, सौ रुपये की रेंज के अंदर ही काम कर रहा है। तो यहाँ पर मे भी अब देखिए यहाँ पर इसने जो कैंडल बनाई हुई है ये अक्सर जो है कैंडलें आपको सपोर्ट पर दिखाई देंगी या रजिस्टर्स पर दिखाई देंगी। तो मेरे ख्याल से अब मंडे को यहाँ पर एक तेजी हमको यहाँ पर देखने को मिल सकती है। अगर आप यहाँ पर बाइंग करना चाहते हैं तो तेरह सौ पचासी रुपये के ऊपर बाइंग कर सकते हैं। पंद्रह सौ रुपये के चौदह सौ रुपये के आसपास आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा एच डी एफ सी। तो एच डी एफ सी को अभी छोड़िए, अब एच डी एफ सी भी अभी कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट है हमारा हीरो। तो यहाँ पर हीरो में देखिए यहाँ पर जो है देखिए एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा था, but head and shoulder pattern यहाँ पर एक्टिव नहीं हुआ, सो मैंने वो डिलीट कर दिया है। अब यहाँ पर देखिए ट्रायंगल पैटर्न एक्टिव हो गया है और फाइनली यहाँ पर ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट आ गया है, बट यहाँ पर वॉल्यूम सपोर्ट नहीं कर रहा है। अगर यहाँ पर आपको बत्तीस सौ की क्लोजिंग के ऊपर बत्तीस सौ पाँच रुपये के ऊपर अगर आपको कल यहाँ पर मिलता है तो आप यहाँ पर जो है इंट्राडे में बाइंग कर सकते हैं। बत्तीस सौ चालीस रुपये हमारा यहाँ पर टारगेट रहेगा। नेक्स्ट है हमारा हिंदुस्तान यूनिलीवर। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर को ये देखिए नीचे से जो ट्रेंड लाइन आ रही है ये इसके लिए सपोर्ट का काम करेगी और ये जो ऊपर मैंने ड्रॉ किया हुआ है बाईस सौ पंद्रह के आसपास ये इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रही है। अब बाईस सौ पंद्रह के ऊपर की क्लोजिंग बाईस सौ पंद्रह के ऊपर की क्लोजिंग इसको तेईस सौ और तेईस सौ पचास के लिए लेकर जा सकती है। नेक्स्ट है हमारा आई सी आई सी आई बैंक। तो देखिए मैंने आपको बैंक निफ्टी की वीडियो में कंटिन्यू बता रहा हूँ कि आई सी आई सी आई बैंक और इंडसइंड बैंक को शॉर्ट नहीं करना है, इनमें आप जो है तेजी के लिए ही कंटिन्यू यहाँ पर बना के रखिए। सो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर बताया था मैंने चार सौ पचासी रुपये के ऊपर बाइंग करने के लिए। फाइनली यहाँ पर देखिए फ्राइडे के सेशन में हमने यहाँ पर एक अच्छा जो है इसमें मूव देखने के लिए मिला है हमको। अब आई सी आई बैंक को अगर आप बाय करना चाहते हैं तो इसे पाँच सौ पाँच रुपये के ऊपर जो है इसमें अपनी जो है पोजीशन बना सकते हैं, इंटरनेट में ट्रेड कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग के लिए जाना चाहते हैं, बैंकिंग के स्टॉक्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने इससे पहले एक बैंक निफ्टी की वीडियो फ्राइडे को मैंने बनाकर पोस्ट की है, वो मंडे के लिए है, आप उसको जाकर देख सकते हैं। उसमें मैंने सारे बैंकों की जो है Analysis करके बताई हुई है और बैंक निफ्टी की भी Analysis करके मैंने वहां पर बताई हुई है। नेक्स्ट है हमारा इन्फोसिस। अब इन्फोसिस यहाँ पर देखिए अब कंटिन्यू इसने एक ट्रायंगल पैटर्न में जो है ट्रेड कर रहा है। अब इसके लिए जो लेवल इंपॉर्टेंट है वो ग्यारह सौ पचपन का, ग्यारह सौ पचपन के ऊपर की क्लोजिंग, ग्यारह सौ पचपन के ऊपर हम इसमें जो है ग्यारह सौ अस्सी का टारगेट हम यहाँ पर देख सकते हैं। सो ग्यारह सौ पचपन का लेवल एक बार ब्रेक होने दीजिए। नेक्स्ट है हमारा एल टी। तो एल टी में देखिए जबरदस्त मूव अब यहाँ पर देखने को हमको मिल सकती है। अगर आप यहाँ पर भी अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर एक फ्लैग पैटर्न टाइप का बन रहा है। अब यहाँ पर फ्राइडे के सेशन में एक अच्छी यहाँ पर मूव देखने को मिली है। अब यहाँ पर अगर आप बाइंग करना चाहते हैं मंडे के सेशन में तो ग्यारह सौ पैंसठ के ऊपर यहाँ पर बाइंग पोजीशन आप बना सकते हैं। नेक्स्ट है मारुति। मारुति में देखिए ब्रेकआउट के बाद ये देखिए ये जो ऊपर का लेवल था ये तिहत्तर सौ पैंतीस के आसपास का लेवल था। तो तिहत्तर सौ पैंतीस के ऊपर देखिए जैसे ही ये लेवल ब्रेकआउट हुआ कितना जबरदस्त यहाँ पर मूव देखने को मिली है। और यहाँ पर देखिए वॉल्यूम भी बहुत अच्छा साथ दे रहा है। देखिए अगर आपने यहाँ पर पोजीशन बनानी है तो आप यहाँ पर बिल्कुल पोजीशन मत बनाइए, because आप यहाँ पर ट्रैप हो सकते हैं। आप इसको रीटेस्ट होने दीजिए, रीटेस्ट होने के बाद आपको कहीं तिहत्तर सौ पचास तिहत्तर सौ सत्तर के आसपास मिलता है, फिर आप इसमें जो है बाइंग कर सकते हैं। अदरवाइज इंट्राडे ट्रेडर इसमें जो है अठहत्तर सौ नब्बे रुपये के ऊपर इसमें जो है बाइंग कर सकते हैं। यहाँ टारगेट हमारा उन्यासी सौ पचास रुपये का होने वाला है। नेक्स्ट है हमारा नेस्ले। तो नेस्ले भी देखिए अब रेजिस्टेंस लेवल के आसपास ये काम कर रहा है। तो यहाँ पर हमको जो है अठारह हज़ार सौ का लेवल क्रॉस होने के बाद इसमें हम बाइंग के लिए देखने वाले हैं। नेक्स्ट है हमारा एस बी आई लाइफ। तो एस बी आई लाइफ भी देखिए अब इसके लिए आठ सौ पचासी का लेवल इंपॉर्टेंट है। आठ सौ पचासी के ऊपर निकलने के बाद हम इसको बाइंग या सेल साइड के लिए देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा रिलायंस। तो रिलायंस यहाँ पर देखिए नीचे से कंटिन्यू एक ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ मैंने करके रखी हुई है। तो ये ट्रेंड लाइन की ही अब इसके लिए सपोर्ट का काम कर रही है। फाइनली यहाँ पर देखिए काफ़ी दिनों से one two three four five six seven eight मतलब यहाँ पर बारह ट्रेडिंग सेशन से कंटिन्यू इसी ट्रेंड लाइन पर जो है सपोर्ट ले रहा है। अब यहाँ पर देखिए अगर आप पोजीशन बनाना चाहते हैं तो ये ऊपर से जो ट्रेंड लाइन आ रही है इसको ब्रेकआउट होने दीजिए, या फिर उन्नीस सौ या दो हज़ार के बाद आप इसमें जो है बाइंग बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा श्री सीमेंट। तो श्री सीमेंट को भी छोड़िए, कोई अभी पैटर्न मेरे को दिख नहीं रहा अच्छा। टी सी एस टी सी एस भी मैंने आपको लास्ट में लास्ट वीकेंड में दिया था यहाँ पर सत्ताईस सौ सत्तर के ऊपर बाइंग करने के लिए। सो फिलहाल अभी यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं हुआ है, वेट करिए सत्ताईस सौ सत्तर के ऊपर ब्रेकआउट जो निकले होगा तब इसमें हम यहाँ पर बाइंग या सेलिंग के लिए देखेंगे। टाटा मोटर्स देखिए यहाँ पर मैंने आपको एक सौ पचपन के ऊपर बाइंग के लिए यहाँ पर सजेस्ट किया था पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए। तो फाइनली यहाँ पर देखिए जो हाई लग गया है एक सौ पचासी का टारगेट था और यहाँ पर एक सौ अठासी का हाई लग चुका है। नेक्स्ट टाटा स्टील। तो टाटा स्टील भी देखिए यहाँ पर मैंने आपको दिया था नियर अबाउट चार सौ पैंतालीस के चार सौ चालीस के आसपास कि चार सौ चालीस के ऊपर आप जो है पोजीशन बना सकते हैं। सो पोजिशनल ट्रेडर्स ने हमने यहाँ पर अस्सी परसेंट क्वांटिटी अपनी बुक कर ली, अभी भी बीस परसेंट क्वांटिटी हमारी होल्डिंग में यहाँ पर चल रही है। नेक्स्ट हमारा टाइटन। तो देखिए टाइटन में आपको दो वीकेंड से आपको कंटिन्यू मैं पोस्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पर आप जो है इस ट्रेंड लाइन, पहले तो हमने यहाँ पर बारह सौ आठ के आसपास यहाँ पर पोजीशन बनाई थी, ठीक है। और उसके बाद मैंने आपको जो लास्ट वीकेंड में दिया था वो बताया था कि ये जो है असेंडिंग चैनल अगर ब्रेकआउट होता है फिर इसमें आप पोजीशन बना सकते हैं। तो सो चौदह सौ रुपये के ऊपर तेरह सौ अस्सी रुपये के ऊपर यहाँ पर बाइंग पोजीशन बनती थी। अभी जो हाई जो लग चुका है वो चौदह सौ चालीस का लग चुका है। अगर आप इसमें पोजीशन बनाना चाहते हैं तो चौदह सौ आस चौदह सौ के आसपास इसको आने दीजिए, फिर आप यहाँ पर जो है पोजीशन के लिए देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा यू पी एल। तो यू पी एल के लिए देखिए ये जो मैंने एक रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ करके रखा हुआ है फोर सिक्सटी फाइव का, और एक ये ऊपर से ट्रेंड लाइन भी आ रही है। सो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हमको यहाँ पर मल्टी रेजिस्टेंस हमको यहाँ पर दिख रहे हैं। सो इन इस लेवल को क्रॉस होने दीजिए। इस लेवल को निकलने के बाद यहाँ पर एक हम एक बहुत जबरदस्त मूव देखने वाले हैं। सो इसको अपने रडार पर रखिएगा, इस मूव के लिए तैयार रहिए। चार सौ पैंसठ रुपये की क्लोजिंग हमको चाहिए, चार सौ पैंसठ के ऊपर की क्लोजिंग। इसके बाद हम जो यहाँ पर टारगेट देखेंगे वो पाँच सौ और पाँच सौ पच्चीस का टारगेट देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा अल्ट्राटेक। तो अल्ट्राटेक ने भी फाइनली देखिए यहाँ पर एक रेंज बनाई। रेंज ये जो रेंज बनी है देखिए कम से कम पंद्रह ट्रेडिंग सेशन से जो है इसी रेंज में काम कर रहा था। ऊपर की रेंज जो थी उन, उन, वो थी फोर नाइन सेवन फाइव की, और जो नीचे की रेंज रेंज थी वो थी फोर सेवन फाइव जीरो की। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि दो सौ से ढाई सौ पॉइंट्स की रेंज के अंदर ही पंद्रह दिनों से ये घूम रहा था और फाइनली फ्राइडे के सेशन में इसने ब्रेकआउट दे दिया है। अब यहाँ पर आप जो है फिफ्टी वन हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर जो है इंट्राडे में भी बाइंग कर सकते हैं। पोजीशन बनाना चाहते हैं तो फिफ्टी वन हंड्रेड के ऊपर पोजीशन भी बना सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है स्टॉप लॉस रखना है वो फोर्टी एट हंड्रेड का रखना है। ये पोजीशनल वालों के लिए मैं बता रहा हूँ। आप फिफ्टी वन हंड्रेड पर जो है अपनी बाइंग कर सकते हैं और फोर्टी एट हंड्रेड पर जो है आप यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। थ्री हंड्रेड पॉइंट्स का स्टॉप लॉस है, आपको मिनिमम यहाँ पर जो है सिक्स हंड्रेड पॉइंट्स के लिए जाना है। नेक्स्ट है हमारा विप्रो। तो विप्रो देखिए, विप्रो भी यहाँ पर देखिए ये जो ट्रेंड लाइन नीचे से ड्रॉ आ रही है, अब ये इसके लिए सपोर्ट का काम कर रही है और ये जो ऊपर का जो हर्डल है ये तीन सौ पैंसठ का है। तीन सौ पैंसठ का मेरे को मेरे हिसाब से ये जो है मंडे के सेशन में इसको ब्रेक होना चाहिए। अगर ये ब्रेक नहीं होता है तो मे भी दोबारा इस ट्रेंड लाइन के पास आ सकता है और ट्रेंड लाइन से बाउंस बैक होने के बाद ये ब्रेकआउट कर सकता है। नेक्स्ट अगर आप देखिए हमारे साथ ट्रेड करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ एंजल ब्रोकिंग में अलाइस ब्लू में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के बाद आपको जो है पर्सनल ग्रुप में ऐड किया जाएगा और वहां पर आपको वो कॉलें दी जाएंगी जो कॉल मैं पर्सनल ट्रेड करता हूं। सो अगर आप हमारे साथ अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल की वीडियो में। जय हिंद।